आज मैं आज मैं लाइप प्रोसेस के फिक्रम में इस तो माटा को बताने जा रहे हैं हम सभी जानते हैं कि हरे पोधों में जो पतियां है वह ही मुख्य रूप से फोटो सिंथ्रेटिक ओर्गन है इसे पोधों का रस्वी घर भी करते हैं आप जानते हैं कि पोधों की इन पतियों में क्या दो सता होते हैं एक डोर्टल सर्फेस जो हम देख रहे हैं और दूसरा है बेंट्रल सर्फेस तो डोर्टल सर्फेस को एडेक्सिल सर्फेस करते हैं और बेंट्रल सर्फेस को एडेक्सिल सर्फेस करते हैं लेकिन भेंचल सर्फेस पर यानि ये वेक्षियल सर्फेस पर एस्टो माजा की संख्या अधिक होती है और हम सभी जानते हैं कि पूरे प्लांट्स बोड़ी वह अहां कौवर होता है इसे तो तीन लेयर से है और ये तीन लेयर जो पोड़ों को कवर करते हैं पत्यों में भी ये तीन लेयर होते हैंfire निम्निक्त प्रकार से होते हैं मैं इसे लिख राओ हूं यह यह तीन लेयर है वहला is Trinity Dermis नभा़ फूमीजयशुटर्मिश और तीसरा इंडो डर्मिस तो इपी डर्मिस वो दोनों के पत्यों के जो इपी डर्मिस है उस इपी डर्मिस में पैली सेट टिस्यू होते हैं और उस पैली सेट टिस्यू में ही इस्तो माटा पाई जाते हैं ये इस तो माटा है रसना में क्या है यह एक जोरे गार सेल से ड़के रहते हैं और ये गार सेल क्या करता इसको खुलने और बंद होने में मदद करते हैं जैसा की महें चुत्र बनाराम जायत पर गौर करेंगे गजय करते हैं यह जो तुमसे तब देख रहे हैं यह इस तो माटा के हैं इस तो माटा में जो में पॉर्चर हम देख रहे हैं यह इस तो मेटल ओपनिंग कहलाता है और यह दोनो गार्ट सिल्स और यह सभी कमपेणियन सेल्स हैं तो सभी स्टो माटा कहा है तो इपी डर्मीज के पहली से ठीसून है अब स्टो माटा की परिवासा क्या करेंगे हैं इस तो माटा कहा जाता है आप। किनिपोस दा आर प्रजेंट ओन इपी डर्मल सरफेश अग लिट्ष यहां लोग इस्टो माटा की परिवाजा देख रहें पुरायगवाद देखीन पोस दा आर परिजेट ओन इपी डर्मल सरफेश अब लिट्ष अब लिट्ष अब कॉल्ड इस्टो माटा इस्टो माटा को लोग हिंदी में रंध करते हैं और यह रंध जो है जहां यह ओपन करता है वह गार्ड सेल से गिरे होते हैं अब गार्ड सेल का ही मुखे बंतन है इस्टो माटा के खुलने और बंद होने हैं का जाता है कि जवल इस्टो माटा के जार से लिंदी वाटर जाओ आते हैं और वाटर की मातरा बर जाती है तो यह अवस्था इसका टर्जी अवस्था का लाता है यह क्रिया टर्जी डिती और टर्जी डिती के कारण क्या है तो यह स्टो माटा के खुल जाता है यहनी इस गार इस held से पानी बाहर आता है यहाँ पानी निकल जाते तो इस कंडिसम को के कर देल करते हैं और फिर इस्टो माटा के कोल हो जाता है इस तरह इश्टोमाटा की खुल्ले और बंद होने की युक्रिया या गारचेर की द्वारा नियंतित होती है और जो सेंस है वह कर्पेनिय सेंस है वह सिर्फ either करता है इस प्रकार इश्टोमाटाक की आरे हमें सॉमानी रचना देख रहे हैं अब उनको जानना है कि यह इस्टुमाटा के कालिक चाहते हैं, उसे हम बिंदुबार यहां निकले जा रहे हैं देरहर थ्री फंसंस और इस्टुमाटा इस्टुमाटा के पिल काले होते हैं फर्क दे मेग गयस्टुमाटा विद्ध इनमारवेंट नुम्र दो तुम्रावेंट fly ध्रव्यो आश्य़ ऑम प्रांसुमाटा ग्रव्यो अप्रूबरितन कि अप्रूबाश्टितन प्रूद़ कि यूबपितने रिवित जी अप्रूब था दोगितने च्रूबश्ट आ वानगे कर दोर आपन कर द्यार भाप रह बहर इस प्रकार हम देखते हैं कि यह तोमाटा तीर कालब करते हैं पहला तो यह देशों का इक्सेंज करते हैं इक्सेंज का मतलब आदान परदान करना यह सेल के अंदर बाहर से करवंडाय आउक्साइड गरण करते हैं और फिर आउक्सिजन को बाहर करते हैं जैसे आमने कर्चा नगों में पढ़ा है कि यह सेल जो होता है वह कंसंट्रेशन ग्रेडियन के आदर पर होता है यह जब शेल के अंदर आउक्सिजन की मात्रा अधिक अधिक होता है तो यह आउक्सिजन बाहर जाते हैं और जिख बाहर की मात्रा अधिक होती है कंदरेशन अधिक होता है तो बाहर के क्यों में परतान करते हैंलता करते हैं नेकर धिन करते हैं शेल की अयद्धाल करते हैं कि यह करको बसकते में क्या करते हैं तो λέut dei करे सब्सक्राइशन करते हैं जिसके च्राइश है लिखागया है मंचित्यों है जानते हैं कलोखिली एक सब्सक्राइब करते हैं इस तरह से हम इस टुमाटा के कार्ज़ को भी समझ गए अब मेरा यह तीसरा जुन्द होए काने का वैच्छा है ज़र हम लोग समधेंगे ध्यान से कि प्रकास संक्लेशन की क्रिया में क्या करते हैं कार्गोहड़िट का निर्मान करते हैं और कार्गोहड़िट से ग्लुकोज प्राप्त हो जाता है और फिर ग्लुकोज के उक्तिजेशन से पोदे को उजा मिल जाती है इस तरह से क्या है पोदे के एक नुट्रेट्स अर्था एक और्वेनिक कंपॉंड मिल जाते हैं लेकिन जीश तरीर को चलाने के लिए तीन मुख प्रप्रच्रियंट्ट्रेट्वेMK नुट्रियंट्रेट्ट्रेट्र है और नुट्रेट्री मैं मुखता देशना के नशना क्या लिए कृज्च कृछ्टित कर लेते हैं लेकिन फैड्स और प्रोटीन को प्राप्त कर देकर out तो इसे हम लोग जाने ये गार्भभड़िक हमने पहा कि plants utilize glucose, but some parts of glucose remains in the plant body and there remains glucose as a store as in the form of the stars. हैं तो दिस ग्रुकोज और कार्व आड़ेट फाइली एकुमुलेटेज एगिंदफ पॉर्म आप फैस इंद पॉर्म आप यह फैस के रुप में बसा के रुप में वड़ा जाए यह लेकिक प्रोटी जो अवच्छत बोर्डी का निर्मान करने के लिए जो और गेंक कंपॉं मिर्दा से प्राप्ट करते हैं यह सलफर है आइरन है मेंगनेसियम है फासपोरस है और यह समुझा बोल्डी में चाहते जरुं के द्वारे आते हैं और यह नाइट्रिजेन बолu refuse पहुतने के बाद ये नाइट्रोजन के कंपॉंड में बदलते हैं सबसे पहले ये नाइट्रोजन जो है वह है नाइट्राइट्स और नाइट्राइट्स के फॉर्म में चावते फिक्स होते हैं और वो प्लांट बोडी में पहुंचते हैं और प्लांट सेल में जाकर के हुआ प्रूटीन के रूप में convert हो जाते हैं और में जमी जानते हैं कि कुछ दलनी कुल के जो पौदे हैं उनकी उरव में चाहे राजोगीम बैक्टेरिया होता है और यह जिए भीष्टेरिया का करता है बाता वरंकी स्वाद्धन ल्यक्टेरोझन को यह रिसीब करता है रोसी को नैड्रिड और नाइटलाइटनि में बदलता है इसे प्लां्ट वॉयदिगन करता है और प्रूडिक करने के लिए जो संञे करने के श्री निर्मान कर लेता है इस तरह से अपर बिए तीर आम पॉलने चल्छ के जो हम की जानते हैं अब एक बात में और भी इंडिकेट करना है हुआ हिया है कि जब हम पत्यों के ट्रांस्वर्स्ट एक्षन करते हैं ट्रांस्वर्स्ट एक्षन का मतलब आप जब इसके अनप्रस्ट कार्ड कारते हैं तो इत्ते अंप्रस्त काढ़ काढ़ने में के वाद इसकी अंतरगर सेल्स के अंदर छोटे-छोटे गोले के समान हरे गोले के समान रचनाय दिकाहिक पत्वी है और वही रचना क्या है क्लूरॉफील होते हैं अब हम अगले अगले वीडियो में हम क्लोफिल की क्या हो सकता है प्रकास्टिसलेशन की क्रिया में या भी पोदे क्या करते हैं भोजन निर्मान में क्लोफिल का उप्योग कैसे करते हैं या भोजन निर्मान में क्लोफिल क्या हो सकता है इस बात पर और इसका डिमोंस्टेशन हम अगले वीडियो में करेंगे, इस तरह से आज के लिए यह प्रियाफता है, और इसे वीडियो को सम लोगे देखेंगे, और इसे समझने का पले करेंगे, और इसे पे काप्य भी लिखने का पले कारेंगे.